तो ये हमारा उकुलेले आया बाहर हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग तो आज की वीडियो में हमाँ अन्बोक्सिंग करेंगे एक नया उकुलेले का जो भी होने नया मगाया है तो एक्चलिए उकुलेले चाइना का है तो वहां से डिलिवर हुआ है तो मुझे भी पोस्तों से कॉल आया कि उकुलेले आ चुका है तो इसको अभी मैं जस्त लेकर आया हुँ तो सोचा क्यों ने इसका उन्बोक्सिंग वीडियो आपको दिखा दू आपको भी अच्छा आईडिया मिल जाए कि इसका वालीटी कैसा डिलिवरी था तो चलि इसका अन्बोक्सिंग करते हैं मैंने एक एक कांसर्ट उकुलेले मगाया था देखते हैं इसका डिलिवरी कैसा है, कलर कैसा है, दिज़ाइन केसा है इसका sound quality कैसा है, तो चलिए इसका unboxing करते हैं अभी, तो चलिए इसका unboxing करते हैं अभी, तो packaging काफी मजबूत लग रहा है, काफी अच्या packaging लग रहा है, I hope equation-ly thick condition में हो, तो चलिए इसको खोलते हैं, तो आप देख सेकतों अंदर काफी अच्छा bubble wrap किया गया है तो चली इसको खुलते हैं अभी तो काफी अच्छा packaging है तो finally इसका box है main box है तो hurricane company के यहाँ पर देख सेकतों लिखावा hurricane तो चली इसको अभी unbox करते है तो यहाँ पर देख सकते हो काफी अच्छा padded bag मिला है उसका अंदर ukulele है इसको खोलेंगा भी एक ukulele capo भी मिला है काफी अच्छा बात है त्यूंकि ukulele capo गिटार capo से थोड़ा छोटा होता है और काफी handy रहता है ठीक है तो एक strap भी हमको मिला ukulele का काफी colorful है इसको खोल के देखेंगे एंड एक digital tuner भी मिला है काफी अच्छी बात है ठीक है तो चले भी यह bag खोल के देखते है ukulele कैसा है अंदर तो यह हमारा ukulele आया बाहर चले एक साथ देखते है इसका first look मैं भी काफी excited हूँ अब देख सकते हो इसका first look कितना सुंदर दिख रहा है यहाँ पे cutaway आपको मिलता है concert size का है कासी अच्छा condition ने मिला है कहीं पे कोई damage नहीं है कुछ नहीं है तो कासी अच्छा लगा मुझे इसका first look तो इसका chain है सामने इसको खोल के देखते हैं इसका अंदर क्या है यहाँ यहाँ पर पाउच मिला है हमको I think it's gonna strings extra खोल के देखते हैं अब देख सकते हैं अब इक्स्ट्रा स्ट्रिंग्स मिला है काफी हैंडी है अब स्ट्रिंग्स चेंज कर सकते हैं अगर पूरा ना हो गया स्ट्रिंग्स अबका देने पॉलिसिंग क्लॉथ आपको मिल रहा है दे चली इसका close look देखते हैं इसका specs के बारे में इस बाद करते हैं तो आई अभी ukulele का close look देखते हैं तो 23 इंच का concert size का ukulele है काफी अच्छा design है यहाँ का cutaway मिल जाता है तो इसका top बना आपका screw suit का जो की काफी अचा उट रहता है इसका fingerboard and bridge बना आपको walnut का प्लस यहाँ आ इसका back side भी देख लेते हैं तो इसका back and sides बना आपका mahoganyood का जो की काफी अचा हुड है इसका अनेक बना आपका African occupant mood है मुझे पता ने इसके बारे में पर कासी अच्छा लग रहा है फील हो रहा है देखने में यह तो इसको play करके देखेंगे इसका quality कैसा आगे हम जान ले पर इसमें provide क्या गया है जो की कासी अच्छी बात है तो चले इसका accessories देखेंगे तो accessories के बात करते हो सबसे पहला आपको बड़े है quality है यहाँ पर padded bag मिल जाता है carry करने के लिए तो कासी अच्छा padded bag है तो आप आराम से carry कर सकते अपने ukulele को बिना किसी ठेंट समते है ठ का scale change करने के लिए तो एक polishing cloth मिलता है आप इसे साफ कर सकते है ukulele को एक strap मिलता है तो यहाँ पर आपको strings का set मिलता है प्लस एक digital tuner भी देजारता है तो चले अभी sound quality को चलते है तो अभी है ukulele को ट्यून कर लिया तो चले इसका quality सुनते है sound का जास नॉर्मल स्ट्रिंग्स प्ले कते हैं तो अभी जब sound सुनोंगे camera के mic से record हो रहा है तो आगे जाके मैं mic से record करके अब सुनाऊंगा कैसा इसका quality हो रहा है तो चले कुस नॉर्मल chords प्ले कते है पहले C major F major G major काफी simple chords है काफी अच्छा लगजा है sound का मुझे तो काफी loud है actually 5-3 साब से तो चले कुछ माइक में connect करके play करके सुनते है अभी तो अभी हब जब recording सुनोंगे इसका raw sound होगा मैंने कोई भी editing नहीं किया है तो चले अभी play करते है कुछ औो यूजों आपी तो नहीं कि यूजोंगे चले करके सब्सक्राइब तो उजएंगे एज़ दो नहीं कोई तो पीज़एंगे इसका प्ले कुछ कर दो कर दो कर दो कर दो अब हैर इसके sound quality सुन ला है मुझे काफी आचका लगा पर्सनली प्लस इसके action भी काफी अच्या काफी low है जो beginner सुन के लिए प्ले काफी easy लिए प्ले कहने के लिए क्योंकि आपको जयादा प्रेस करने के जरुवत नहीं पडेगी तो अगर इसकी प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस है इंडियन रुपीज में 6,400 प्लस अगर आपको 1,000 रुपीज का एक्स्टरा कस्टम भी लग सकता है अगर आप मगाते हो तो अगर हम 7,500 अग आपको पड़ेगा अगर आपको कस्टम देना पड़ रहा है वनना इसका प्राइस आपको आजाएगा 6,500 रुपीज अगर तो काफी अच्छा डिल है काफी अच्छा ओड है प्लस इसका कॉलिटी भी काफी अच्छा है आपने सुन लिया भी तो अगर आप सोच रहे हो कि बाहर से मागाना चाहिए कि नहीं मैंने पहले प्रेमियम इकुलेले लेना चाहते हो अराउंड 6,000-7,000 में तो आप इसमें इंवेस्ट कर सकते हो पर अभी जो इंडिया में अभी लेवल है उकुलेले उनलाइन तो इतना अच्छे क्वालिटी के है नहीं और जो है वो काफी महेंगा है 20,000-25,000 तो अगर आप 6,000-7,000 एक इंवेस्ट करना चाहते हो तो आप इसको मगा सकतो मैं रेकमेंड करूँगा अगर आपको सस्ता चाहिए तो आप दूसरा एकुलेले देख लिए स्टार्डिंग उकुलेले जैसे वर्ड का हो गया वह भी काफी अच्छा एकुलेल है आप उसको चेक कर सकते हो वनार आप थोड़ा एक्स्टा स्पेंड करना चाहते हो तो आप इसको ले सकते हो तो अगर आप 6,000-7,000 एक स्पेंड करना चाहते हो मैं रेकमेंड करूँगा आप इसको बाई कीजिए और कर सकते हो आप अगर कोई भी डाउट आप मुझे कॉंटाक कर सकते हो इंस्टागराम में मैं आपको हिल्प करूगा तो आई होब ये वीडियो आपको हिल्प किया है इकुलेल को जैज केने के लिए इसका कॉलिटी को सिपिंग काफी अच्छा ता अपना अन्बॉक्सिंग देख लिया है तो आप ट्रस्ट कर सकते हो आप ले सकते हो तो अगर कोई भी डाउट आप नीचे कमेंट सेक्षिन ने पूछे मैं आपको हिल्प नेक्स वीडियो पर थैंक्यू फू वाचिंग